क्या आप भी अपने इंस्टाग्राम को टेम्परेली डीएक्टिवेट करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि आप अपने इंस्टाग्राम को टेम्परेली डीएक्टिवेट कैसे कर सकते हैं या उसे डीएक्टिवेट कैसे कर सकते हैं? तो फिर आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखते रहिए। सो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो यहाँ देखिए, बेसिकली अपने मोबाइल पर हैं और अपने इंस्टाग्राम को टेम्परेली डीएक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले देखिए आपको अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। और जैसे इसे देखिए ओपन करेंगे सो देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर आने के बाद देखिए आपको अपने प्रोफाइल लोगो पर क्लिक करना है और आपको अपनी प्रोफाइल को इस तरीके से ओपन कर लेना है। जैसे देखिए अपने प्रोफाइल को आप ओपन कर लेंगे, ऊपर देखिए आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आप थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद देखिए आपको फर्स्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट सेंटर का। सो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए password, security, personal details and performance आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं या उन्हें इसमें एडिट या बदलाव कर सकते हैं। ठीक है, तो ये फर्स्ट वाले ही ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है, अकाउंट सेंटर। तो जैसे इस पर देखिए आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और यहाँ देखिए पर्सनल डिटेल पर क्लिक करना है। देखिए जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे सो अपने पर्सनल डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं। आपकी जो ईमेल क्या है, आपका किस नंबर से आपने Instagram Account बनाया हो तो वो देख सकते हैं। इसके नीचे आएंगे तो अकाउंट एंड ओनरशिप कंट्रोल पर आप क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद देखिए डिलीटेशन एक डीएक्टिवेशन पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर अगर आपने और भी बहुत सारे अकाउंट बनाए हुए तो वो भी आपको शो करेंगे, लेकिन मेरा एक ही अकाउंट है तो आपको ध्यान रखना है जिस भी अकाउंट को आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं उसका यूज़र नेम आपको यहाँ पर देख लेना है, या जो आपका अकाउंट लॉगिन हो उसका यूज़र नेम आपको यहाँ पर देख लेना है। ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे सो देखिए आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डीएक्टिवेशन यहाँ पर लिखा हुआ है अकाउंट एंड, आप देख सकते हैं यहाँ पर deactivation account, deactivation your account is temporarily. तो यहाँ से आप अपने अकाउंट को टेम्परेली डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अगर अपने Instagram Account को आप डिलीट करना चाहते हैं परमानेंटली तो ये देखिए सेकंड वाला ऑप्शन है। इसके लिए मैंने पहले से ही इस टॉपिक पर वीडियो बनाया हुआ है, तो इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर वीडियो के लास्ट एंड स्क्रीन में आप देख सकते हैं या फिर आई बटन में दे देंगे तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको डीएक्टिवेट करने का तरीका बता रहा हूँ। ठीक है, कंटिन्यू, और यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे देखिए आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे सो देखिए आपके सामने इस तरीके से आएगा और यहाँ पर आपको पासवर्ड डालने को बोलेगा। सो आपका जो अपना पासवर्ड होगा वो इंस्टाग्राम का आपको पासवर्ड अपना यहाँ पर डाल देना है देना है। अगर आपको पासवर्ड नहीं मालूम है तो फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को आप फॉरगेट कर सकते हैं। देन कंटिन्यू के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, फिर आपके सामने देखिए कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप समथिंग्स पर इस पर क्लिक करके इस तरीके से कंटिन्यू पर आप क्लिक कर देंगे। ये आपसे एक बार और परमिशन मांगेगा कि आप कंफर्म हैं टेम्परेली अकाउंट डीएक्टिवेट करने के लिए, तो हाँ चलिए इसके लिए डीएक्टिवेट अकाउंट पर आप क्लिक करेंगे। बस आपका अकाउंट यहाँ से टेम्परेली डीएक्टिवेट हो जाएगा। इसे आप फिर से दोबारा लॉगिन करना चाहते हैं तो दोबारा फिर से लॉगिन कर सकते हैं। जो आपका यूज़र नेम होगा वो आपको ध्यान रखना है, जो वो वाला अकाउंट था वो टेम्परेली यहाँ से हट चुका है। तो अभी जो यूज़र नेम होता है आपको यूज़र नेम ध्यान रखना है और उसका पासवर्ड याद रखना है। तो आप उस यूज़र नेम की मदद से पासवर्ड से या फिर अपना मोबाइल नंबर डालकर पासवर्ड डालकर उसे फिर से भी अपने अकाउंट को आप लॉगिन कर सकते हैं जब भी चाहे तब। तो इस तरीके से आप भी टेम्परेली डीएक्टिवेट कर सकते हैं। सो आई होप ये छोटा सा वीडियो था, आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो कैसा लगा आप हमारे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपका यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।